तो नमस्कार व्यूअर्स, आप सब लोगों को डिफरेंट Gyan चैनल पे फिर से स्वागत है। तो व्यूअर्स, आज मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ APSC यानी Assam public service commission पे किस तरह ऑनलाइन अप्लाई किया जाता है, इसका प्रोसेस मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे एक मेरा सीनियर है, इन्होंने आज APSC पे ऑनलाइन अप्लाई करेंगे। तो लाइव अप्लाई करेंगे, मैं आप लोगों को दिखाऊंगा इसका प्रोसेस किस तरह ऑनलाइन अप्लाई किया जाता है APSC पे। ओके, तो Combined Competitive Exam स्टार्ट हो चुका है, तो व्यूअर्स आप लोग देख सकते हो APSC पे तो किस तरह ऑनलाइन अप्लाई किया जाता है, इसका प्रोसेस मैं यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। तो वीडियो को एंड तक देखते रहिए, कोई भी पॉइंट स्किप मत करना व्यूअर्स। ओके, अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा, चैनल को आप लोग जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ओके,
तो फ्रेंड्स, APSC में अप्लाई करने के लिए बहुत सारे लोग काफ़ी टफ टफ समझते हैं APSC में अप्लाई करना। तो मैं आप लोगों को बड़े इजीली मैं दिखाऊंगा किस तरह ऑनलाइन अप्लाई किया जाता है। ओके, तो APSC में अप्लाई करने के लिए आप कोई भी कंप्यूटर या मोबाइल से आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, मैं सजेस्ट करूंगा कि आप लोग कंप्यूटर से ऑनलाइन अप्लाई कीजिएगा। आप मोबाइल से ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो, लेकिन कंप्यूटर से ऑनलाइन अप्लाई करने से थोड़ा बहुत ईजी होता है। ओके, तो इसके लिए आप अपने कंप्यूटर पे कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लीजिएगा। ब्राउज़र ओपन होने के बाद या गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन कर सकते हो। यहाँ पे आप सर्च कर सकते हो APSC। इसके बाद यहाँ पे आप सर्च कर सकते हो, देखिए या Assam public service commission. इसके बाद यहाँ पे how to online, how to apply online यहाँ पे कुछ प्रभाव में से शो कर सकता है। आप इसको स्किप कर सकते हो, अदरवाइज चेक रीड कर सकते हो, फिलहाल स्किप कर लेना। उसके बाद डायरेक्ट यहाँ पे देखिए ऑनलाइन रिक्रूटमेंट पोर्टल यहाँ पे दिए गए हैं। मैं आप लोगों को नज़दीक जाके दिखा रहा हूँ। यहाँ पे ऑनलाइन रिक्रूटमेंट पोर्टल, इस बटन पर आप क्लिक कीजिए। ओके, तो यहाँ पे देखिए अप्लाई हियर यहाँ पे लिंक दिए गए हैं, इस पर आप क्लिक कीजिए। इतना टफ नहीं व्यूअर्स, बड़ी इजी है। मैं आप लोगों को दिखाऊंगा, आप कोई भी पॉइंट स्किप मत करना। वीडियो हो सकता है थोड़ा बहुत लंबा, लेकिन आप वीडियो को थोड़ा बहुत थोड़ा भी स्किप मत करना, वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहना फ्रेंड्स। तो ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए आपको पहले यहाँ पे रजिस्टर करना पड़ेगा व्यूअर्स। अगर आपने पहले रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिलअप कर चुके हो, यानी APSC पे, यूनियन Assam public service commission पे अगर आप लोगों ने रजिस्टर कर चुके हैं, तो आपको लॉगिन बटन पे क्लिक करके आप अपना यूजर आईडी पासवर्ड देके आप लॉगिन कर सकते हो। इसके बाद आप लॉगिन बटन पे क्लिक कीजिए, यानी साइन इन कीजिए अपना अकाउंट। यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी दीजिए, जो पासवर्ड आपने थोड़ी देर पहले क्रिएट किया था वही पासवर्ड यहाँ पे दीजिए। इसका दिए कैप्चा यहाँ पे टाइप की दीजिए। उसके बाद आप लॉगिन बटन पे क्लिक कीजिए। तो व्यूअर्स, लॉगिन होने के बाद आपके सामने होम पेज यानी डैशबोर्ड पेज ओपन होगा। यहाँ से आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो Assam public service commission पे कॉम्पिटिटिव एग्जाम देने के लिए। तो पहले कुछ इस तरह से आपको शो करेगा। तो पहले यहाँ पे देखिए step one, step two, step three यहाँ पे शो कर रहा है। तो एप्लीकेशन सबमिशन प्रोसेस, पहले आपको स्टेप वन प्रोफाइल क्रिएशन करना पड़ेगा, अपडेशन करना पड़ेगा। यहाँ पे मेरा प्रोफाइल अपडेट नहीं हुआ है तो अपडेट करना पड़ेगा। इसके लिए यहाँ पे इस बटन पे क्लिक कीजिएगा, अपना प्रोफाइल यहाँ पे अपडेट कर लेना फ्रेंड्स। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, यहाँ पे प्लीज सिलेक्ट आइडेंटिटी टाइप, यहाँ पे अपना टाइप सिलेक्ट कीजिए, जैसे कि यहाँ पे आधार कार्ड या ड्राइविंग लाइसेंस या पैन कार्ड, जो भी आप देना चाहते हो, अपना आइडेंटिटी टाइप आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो मैं फिलहाल पैन कार्ड यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया। अगर पैन कार्ड आप सिलेक्ट करोगे तो यहाँ पे पैन कार्ड का जो नंबर है वही नंबर आपको देना पड़ेगा। मैं नजदीक जाके दिखा रहा हूँ व्यूअर्स यहाँ पे। तो उसके बाद पर्सनल डिटेल्स आपको कलम फिलअप करना पड़ेगा। पर्सनल कॉलम डिटेल्स में यहाँ पे जो भी आपने रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिलअप करते वक्त दिया था वही यहाँ पे पर्सनल डिटेल्स यहाँ पे शो करा। कहीं यहाँ पे कुछ कलम बाकी है रह गया तो आप लोगों को यहाँ पे देना पड़ेगा। जैसे कि ऑल्टरनेटिव मोबाइल नंबर आपको आप यहाँ पे दे सकते हो। यहाँ पे age proof certification D B of mention age proof आपको क्या देना चाहते हो, एज प्रूफ बर्थ सर्टिफिकेट या एच एस एल सी का एडमिट कार्ड आप दे सकते हो। तो यहाँ पे देखिए pass certificate and H S L C का एडमिट कार्ड यहाँ पे दिया जा रहा है। तो मैं एच एस एल सी का एडमिट कार्ड यहाँ पे शो किया है। ओके, ये एच एस एल सी का एडमिट कार्ड मुझे अपलोड करना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए जो मैंने डेट ऑफ बर्थ दिया हुई डेट ऑफ बर्थ वाइज मुझे एच एस एल का एडमिट कार्ड आपको अपलोड करना पड़ेगा। उसके बाद कैटेगरी कलम यहाँ पे फिलअप करना पड़ेगा, कैटेगरी ओबीसी जैसे कि मैंने दिया है रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिलअप करते वक्त। तो सर्टिफिकेट नंबर यहाँ पे देने का, ओबीसी का जो सर्टिफिकेट नंबर रहता है ना वही नंबर आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। इसके बाद इशू अथॉरिटी, किसने इशू किया, कौन सा अथॉरिटी के द्वारा आपने इशू किया करवाया, वही इशूइंग अथॉरिटी यहाँ पे लिखना पड़ेगा। उसके बाद कौन सा डेट पे आपने इशू किया है ओबीसी, तो यहाँ पे और वही डेट आपको देना पड़ेगा। ओबीसी कार्ड पे या अपना कास्ट सर्टिफिकेट में वही डेट रहेगा। ओके, एड्रेस डिटेल्स आपको कलम फिलअप करना पड़ेगा। जो address detail registration form fill up करते वक्त जो एड्रेस डिटेल्स आपने दिए हैं वही डिटेल्स आपको यहाँ पे शो करेगा। अगर कहीं पे मिस्टेक है, कुछ एडिट करना चाहते हो तो आप दोबारा एडिट कर सकते हो रजिस्ट्रेशन बटन पे क्लिक करके। ओके, तो यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट मेरा दिया हुआ है, पिन कोड दिया है ऑलरेडी। तो यह सब कलम चेक करने के बाद सेव एंड नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना पड़ेगा आपको। ओके, नेक्स्ट प्रोसीड बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए प्लीज वेरीफाई बिफोर प्रोसीडिंग, आपका ये जो सब के कलम आपने फिलअप किया है और इसको वेरीफाई करने के लिए बोला जा रहा है। अगर वेरीफाई करने के बाद आपको सही है तो आप सिंपली ओके बटन पर क्लिक कीजिए, दोबारा आप है कोई भी एडिट नहीं कर पाओगे। ओके, तो ओके बटन पर क्लिक करने के बाद मेरा पर्सनल डिटेल्स सेव सक्सेसफुली हो चुका है। उसके बाद मेरा अदर्स डिटेल्स आपको कलम फिलअप करना पड़ेगा। अदर डिटेल्स जैसे कि are you ex serviceman, ex serviceman हो या नहीं, येस और नो नो सेलेक्ट कीजिएगा। उसके बाद डिसेबिलिटी आप यहाँ पे नो दिया गया है। उसके बाद are you debarred from the examination and और selection conducted by the APSC, आपने कभी यूपीएससी पीएससी आप दिए हैं तो येस और नो आप सेलेक्ट कीजिए। ओके, उसके have you been debarred from the applying for the any government से सिलेक्ट येस और नो आप सिलेक्ट कर सकते हो यहाँ पे। ओके, तो उसके बाद are you BPL का सर्टिफिकेट है होल्डर, अगर आपके पास बीपीएल सर्टिफिकेट है या नहीं, या येस और नो आप सिलेक्ट कर, कर सकते हो। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट बटन पे क्लिक कीजिए।
उसके बाद सेम यहाँ पे ओके बटन पे दोबारा क्लिक कीजिए। उसके बाद नेक्स्ट डिटेल्स यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन डिटेल्स आपको कलम फिलअप करना पड़ेगा। एजुकेशन क्वालिफिकेशन डिटेल्स यहाँ पे no education record found for current user, यानी कोई भी एजुकेशन फाउंड नहीं दिया गया है। तो यहाँ पे देखिए मेरा एजुकेशन कोई भी यहाँ पे नहीं मिला है, तो सिंपली मुझे यहाँ पे ऐड न्यू क्वालिफिकेशन मुझे यहाँ पे ऐड करना पड़ेगा। तो अगर आपका इस तरह से कुछ एरर शो कर रहा है, नो कोई भी रिकॉर्ड यहाँ पे नहीं शो कर रहा है, तो आप ऐड न्यू क्वालिफिकेशन आप इस बटन पर क्लिक करके आप अपना क्वालिफिकेशन आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। देखिए क्वालिफिकेशन टाइप यहाँ पे सिलेक्ट करने के लिए बोला जा रहा है। तो फ्रेंड्स पहले आप टेन यानी मेट्रिकुलेशन आप पहले यहाँ पे सिलेक्ट कीजिए, इसके बाद यह सब कलम फिलअप कीजिए, शो करेगा। उसके बाद कोर्स ड्यूरेशन कितना था, उसके ईयर पासिंग कितना था, उसके बाद सर्टिफिकेट जो नंबर है आप, आप मार्कशीट का सर्टिफिकेट नंबर दे भी सकते हो, अदरवाइज ओरिजिनल सर्टिफिकेट का नंबर भी दे सकते हो। उसके बाद यहाँ पे फर्स्ट आइटम दिया है, पासिंग डिवीजन कितना दिया था, फर्स्ट डिवीजन यहाँ पे फर्स्ट सेकंड थर्ड डिवीजन है, तो मैंने फर्स्ट डिवीजन सिलेक्ट किया है। उसके बाद सेव बटन पे आप सिलेक्ट कीजिए, उसके बाद सेम ओके बटन यहाँ पे दिए गए, ओके बटन पे क्लिक कीजिए। इसके बाद यहाँ पे देखिए your education details add successfully, तो टेंथ यहाँ पे ऐड हो चुका है फ्रेंड्स। अभी मुझे ऐड और भी ऐड करना है ट्वेल्व यानी हायर सेकेंडरी मुझे ऐड करना है। वन बाई वन मुझे पोस्ट ग्रेजुएशन तक मुझे ऐड करना पड़ेगा, क्योंकि मैं फिलहाल पोस्ट ग्रेजुएट हूँ, तो यहाँ पे पोस्ट ग्रेजुएट मुझे अप्लाई कर फिलहाल ऐड करना पड़ेगा। तो अभी मैं हायर सेकेंडरी ऐड करूँगा, तो simply add new qualification button पे क्लिक करूँगा, फिर दोबारा यही फॉर्म यहाँ पे शो करेगा। अभी मैं यहाँ पे सिलेक्ट करूँगा ट्वेल्व। ओके, तो इसी तरह ये सब कलम फिलअप करने के बाद save and proceed button, sorry save button पे क्लिक कीजिएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हो मैंने वन बाई वन जितना भी मैंने एजुकेशन क्वालिफिकेशन है मैंने यहाँ पे ऐड कर चुका हूँ। देखिए tenth, twelve, graduation, post graduation मैंने यहाँ पे ऐड कर चुका हूँ। अगर और भी मुझे क्वालिफिकेशन ऐड करना है तो यहाँ पे ऐड न्यू क्वालिफिकेशन बटन पे क्लिक करके आप ऐड कर सकते हो। तो क्वालिफिकेशन डिटेल्स यहाँ पे ऐड करने के बाद आप सिंपली नेक्स्ट बटन पे आप क्लिक कीजिए। उसके बाद आपके सामने वर्क एक्सपीरियंस डिटेल्स यहाँ पे कलम फिलअप करना पड़ेगा। वर्क एक्सपीरियंस डिटेल्स यानी पहले आप प्राइवेट या गवर्नमेंट या सेमी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन पे काम करते हो या नहीं, येस और नो दीजिए। तो सिंपली आप येस बटन पे क्लिक कीजिए। तो इसके बाद नो रिकॉर्ड फॉर्म दिखा रहा है, यहाँ पे ऐड वर्क एक्सपीरियंस बटन पे क्लिक करके अपना ऐड वर्क एक्सपीरियंस में सॉरी एक्सपीरियंस यहाँ पे ऐड कीजिए, जैसे कि एम्प्लॉयमेंट स्टेटस या पास्ट या प्रेजेंट या प्रेजेंट आप दीजिए। तो पहले आपने कर चुके हैं तो पास दीजिए, या वर्तमान आप ही चल रहा है तो आप प्रेजेंट दीजिए। कौन सा इंस्टीट्यूशन डिपार्टमेंट ऑर्गेनाइजेशन आप यहाँ पे टाइप कीजिए, जैसे कि एजुकेशन डिपार्टमेंट आप लिख सकते हो। उसके बाद नेम ऑफ द पोस्ट, कौन सा पोस्ट पे हो, उसके बाद नेचर ऑफ वर्क कितना क्या है आप यहाँ पे आप टाइप कर सकते हो। उसके बाद फ्रॉम डेट कितना कब से आपने शुरू किया है यहाँ पे रहेगा। ओके, उसके बाद ऑर्गेनाइजेशन टाइप यहाँ से आप सिलेक्ट करते हो, स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट, जो भी प्राइवेट या सेमी प्राइवेट है, जो भी एनजीओ है आप सिलेक्ट कर सकते हो। ओके, उसके बाद सेव बटन पे क्लिक कीजिए। तो इस तरह सेव बटन पे क्लिक करने के बाद ओके यहाँ पे हम बटन शो करेगा और तो एड्रेस सक्सेसफुल यहाँ पे हो चुका है मेरा। यहाँ पे देखिए वर्क एक्सपीरियंस यहाँ पे ऐड हो चुका है यहाँ पे। तो और, और भी एक्सपीरियंस ऐड करना चाहते हो तो यहाँ पे ऐड वर्क एक्सपीरियंस बटन पे क्लिक करके ऐड कर सकते हो, अदरवाइज आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक कीजिए। उसके बाद अपलोड डॉक्यूमेंट पेज ऑप्शन आ चुका है। यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट पेज है, क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना पड़ेगा। तो पहले कास्ट सर्टिफिकेट मुझे अपलोड करना पड़ेगा, यहाँ पे पेंडिंग दिखा रहा है। यहाँ पे जो बटन दिया गया है उसी बटन पे क्लिक करके आप अपलोड कर सकते हो। पैन कार्ड मुझे अपलोड करना पड़ेगा, एच एस एल सी का एडमिट कार्ड मुझे अपलोड करना पड़ेगा, बी कॉम का सर्टिफिकेट, बी कॉम का फर्स्ट सर्टिफिकेट या मार्कशीट यहाँ पे देख सकते हो। इसको all semester wise BCom marksheet चाहिए, सिंगल पीडीएफ फॉर्मेट वाला फाइल भी चाहिए इसमें, एम कॉम मार्कशीट चाहिए, formula grade into percentage mark document चाहिए, उसके बाद मास्टर कॉमर्स पास सर्टिफिकेट चाहिए, इसके बाद ऑल सेमेस्टर या फिर जो पीडीएफ फॉर्मेट वाला फाइल मुझे अपलोड करना पड़ेगा। तो यहाँ पे जो बटन देखिए, इस बटन पे क्लिक करके आप यहाँ पे अपना डॉक्यूमेंट चॉइस कीजिए। जैसे कि आप ब्राउज बटन पे क्लिक करिए, जहाँ जिस फोल्डर पे आपने रखा है उस फोल्डर पे चॉइस सिलेक्ट कीजिए। सिलेक्ट करने के बाद आप सेव बटन पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद आप अपना डॉक्यूमेंट वन बाय वन यहाँ पे अपलोड कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पे अपना फोटो आपको अपलोड करने के लिए बोला जा रहा है फ्रेंड्स। फोटो का मैक्सिमम साइज यहाँ पे 200 के बी दिए गए हैं, 200 के बी मैक्सिमम साइज होना चाहिए, या ब्लैक या कोई भी एक कलर का बैकग्राउंड होना चाहिए फोटो। उसका मैक्सिमम साइज 200 के बी होना चाहिए, उससे भी ज़्यादा नहीं होना चाहिए। उसका सेम आपको सिग्नेचर आपको अपलोड करना पड़ेगा, मैक्सिमम साइज 200 के बी, उससे भी ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो अपना फोटो एंड सिग्नेचर अपलोड करने के बाद आप सेव बटन। और एक इम्पोर्टेंट व्यूअर्स, आप जब पैन कार्ड आप अपलोड करेंगे, पैन कार्ड अपलोड करते वक्त यहाँ पे लिखा रहेगा इशू डेट। तो पैन कार्ड में जो इशू डेट कहाँ पे रहेगा आप लोग ढूंढते रहे हो जाओगे। तो सिंपली आपका जो पैन कार्ड में जो फोटो है, पैन कार्ड पे जो फोटो है, फोटो के नज़दीक देखना साइड पे हॉरिजॉन्टल भी यूज करके एक डेट लिखा हुआ है, नंबर लिखा हुआ, उसमें डेट लिखा रहता है, देख लेना फोटो का नज़दीक अपना पैन कार्ड में। ओके, एंड इशू अथॉरिटी आप दे देना, पैन कार्ड में कौन से कहाँ से इशू किया गया वही दे देना। ओके, उसके बाद सेव बटन पे क्लिक कर लेना फ्रेंड्स। तो व्यूअर्स, ये सब डॉक्यूमेंट अपलोड होने के बाद देखिए किस तरह मैंने अपलोड किया है। ये सब तो सारा डॉक्यूमेंट अपलोड होने के बाद, अपना फोटो एंड सिग्नेचर अपलोड होने के बाद, फोटो एंड सिग्नेचर का साइज यहाँ पे पिक्चर दिए गए हैं 200 वाइड एंड यहाँ पे हाइट 150, वाइड 150 टू हाइट 200 होना चाहिए पिक्चर्स। तो इस तरह आप अपना फॉर्म, अपना पिक्चर, सॉरी अपना फोटोज एंड सिग्नेचर्स इस तरह आप साइज रिसाइजिंग कर देना। उसके बाद अपलोड कर लेना। ओके, उसके बाद सेव सेव बटन पे क्लिक करना। उसके बाद यहाँ पे कुछ पॉपअप मैसेज शो करेगा, सिंपली आप ओके बटन पे क्लिक कर दीजिएगा। ओके, इसके बाद यह फोटो, यह profile is complete, your profile photo signature will complete and photos सब कुछ यहाँ पे अपलोड हो चुका है सक्सेसफुली। ओके, यहाँ पे आप दोबारा ओके बटन पे क्लिक कर सकते हो। यहाँ पे सब कुछ ओके दिखा रहा है। तो अभी आपको क्या करना है मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। यहाँ पे प्रोफाइल स्टेटस कंप्लीट दिखा रहा है, तो ओके, तो नेक्स्ट प्रोसेस में आप लोगों को दिखा रहा हूँ, ध्यान से देखिए वीडियो को।
तो इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए एप्लीकेशन सेक्शंस यहाँ पे जो बटन दिए गए हैं एप्लीकेशन सेक्शंस, तो यहाँ पे अप्लाई सेक्शन दिए गए, इस अप्लाई सेक्शन बटन पे आप क्लिक कीजिए। उसके बाद आपके सामने यहाँ पे कॉम्बाइंड कॉम्पिटिटिव प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन यहाँ पे लिखा रहेगा। तो यहाँ पे जो अप्लाई बटन दिए गए इस अप्लाई बटन पे आप सिंपली क्लिक कीजिए। उसके बाद आपके सामने next page combined competitive preliminary examination यहाँ पे शो करेगा। तो सिंपली यहाँ पे अपना डिटेल्स यहाँ पे सब कुछ आपका चेक कर सकते हो। अगर यहाँ पे कुछ मिस्टेक रहा तो आप चेंज कर सकते हो। ओके, इसके बाद एड्रेस डिटेल्स से जितना भी एड्रेस डिटेल्स यानी परमानेंट प्रेजेंट सेम है तो आप यहाँ पे जो चेक बॉक्स से टिक मार्क कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आधार से डिटेल्स में जो भी है आप यहाँ पे चेक कर सकते हो, कहीं पे मिस्टेक हुआ या नहीं। अगर मिस्टेक नहीं है तो आप नीचे स्क्रॉल कर सकते हो। नेम ऑफ डिग्री सर्टिफिकेशन, अगर कोई भी सर्टिफिकेट आपका है आपके पास तो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। ओके, अगर ये अगर जो भी सर्टिफिकेट यहाँ यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हो फ्रेंड्स। ओके, इसके बाद और भी कोई सर्टिफिकेशन आपके पास यानी सर्टिफिकेट एक्स्ट्रा करिकुलम है तो आप यहाँ पे ऐड न्यू क्वालिफिकेशन बटन पे क्लिक करके आप और भी ऐड कर सकते हो। उसके बाद नीचे स्क्रॉल कीजिए, यहाँ पे जितना भी डॉक्यूमेंट सेक्शन यहाँ पे जितना अपलोड किया है आप यहाँ पे जो आई बटन दे गए आई बटन पे क्लिक करके आप देख भी सकते हो। ओके, उसके बाद यहाँ पे जो सिलेक्ट एग्जामिनेशन जोन, यहाँ से एग्जामिनेशन जोन आप सिलेक्ट कीजिए। यहाँ पे देखिए कौन सा डिस्ट्रिक्ट है, आसाम के अंदर सारे डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे मेंशन किया गया है, गुवाहाटी, होजाई, डिब्रूगढ़, उसके बाद कोकराझार, डिमा हासाओ डिस्ट्रिक्ट, सिलचर, काचार, जो भी है यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट मेंशन किया गया है, सेंटर मेंशन किया गया है। कोई भी सेंटर आप चॉइस कर लीजिए, जो आप, जो आपका नियरेस्ट होगा वही। उसके बाद यहाँ पे देखिए डिक्लेरेशन फॉर्म आपको यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा। जो डिक्लेरेशन फॉर्म आप डाउनलोड करना पड़ेगा आपको, डाउनलोड करने के बाद यहाँ पे सिग्नेचर किस तरह डिक्लेरेशन फॉर्म होता है मैं आप लोगों को दिखा दूंगा व्यूअर्स। तो यहाँ पे डिक्लेरेशन फॉर्म आप अपलोड कर लीजिएगा। ओके, अपलोड करने के बाद यहाँ पे जो एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज कार्ड आपको अपलोड करना पड़ेगा। इसके बाद यहाँ पे जो परमानेंट रेसिडेंसी सर्टिफिकेट यानी पीआरसी आपको अपलोड करना पड़ेगा। एजुकेशन पर्पस जो पीआरसी है तो वही आपको अपलोड करना पड़ेगा। अगर आप, आपके पास पीआरसी नहीं है तो आप वोटर आईडी कार्ड आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हो। वोटर आईडी कार्ड दोनों साइड होना चाहिए, बोथ साइड होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे जो अंडरटेकिंग पे दिखे आ रहा है, यहाँ पे चेकबॉक्स में चेक बॉक्स में टिक मार्क कीजिएगा। ओके, इसके बाद आप प्रीव्यू एप्लीकेशन बटन दिए गए हैं, प्रीव्यू एप्लीकेशन बटन पर क्लिक कीजिए।
तो ये सब डॉक्यूमेंट अपलोड करने के बाद यानी exchange card and declaration form upload होने के बाद, वोटर आईडी कार्ड अपलोड करने के बाद आप देखिए प्रीव्यू एप्लीकेशन बटन देगा, इस बटन पे क्लिक कीजिए। इसके बाद अपना यहाँ पे जो फॉर्म है ये आपका प्रीव्यू होगा। यहाँ पे आप देख सकते हो कहीं भी कहीं मिस्टेक हुआ है नहीं। अगर नहीं है तो आप डायरेक्ट यहाँ पे सबमिट बटन देंगे, सबमिट बटन पे दोबारा क्लिक कीजिए। फाइनली आप यहाँ पे सबमिट बटन पे क्लिक कीजिए। ओके, इसके बाद यहाँ पे परफॉर्मेंस से शो करेगा once application submitted no change, यानी एक बार आप सबमिट करने के बाद दोबारा ये एप्लीकेशन कभी भी एडिट नहीं कर पाओगे। तो सिंपली आप ओके बटन पे क्लिक कीजिए। इसके बाद अपना जो एप्लीकेशन फॉर्म ये ऑनलाइन सबमिट कर दिया जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे फ़ी डिटेल्स दिया गया गया दिया गया है, यहाँ पे देख सकते हो। यहाँ पे details, payment details and fee details, यहाँ पे आपको forty seven point twenty rupees यानी फोर्टी सेवन रुपीज़ ट्वेंटी पैसा मुझे फ़ी फ़ी पे करना पड़ेगा। तो इस तरह आप वेरी इजीली आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हो एंड ऑनलाइन अप्लाई भी कर सकते हो।
APSC Assam public service commission पे प्री मिलिट्री एग्जाम देने के लिए। ओके, इसके बाद यहाँ पे आप देख भी सकते हो यहाँ पे कि इस तरह गेटवे दिए गए हैं। आप यहाँ से सिलेक्ट कीजिएगा एक्सिस इजी पे, नो चार्जेस, यहाँ पे कोई भी चार्ज नहीं लिया जाता। उसके बाद यहाँ पे प्रोसीड फॉर पेमेंट बटन, इसके बाद यहाँ पे जी आर नंबर दिया जाएगा और आप ओके बटन पे क्लिक कीजिए। आप U P I I D से भी आप ऑनलाइन पेमेंट भी कर सकते हो। ओके, जैसे कि टर्म्स एंड कंडीशन सेलेक्ट कर लेना। यहाँ पे देखिए U P I I D, आप अगर गूगल पे या फ़ोन पे या कोई भी पे फ़ोन पे आप इस्तेमाल कर रहे हो तो यहाँ पे अपना U P I I D शायद आपका आपके पास जरूर रहेगा, वही U P I I D यहाँ पे दीजिए। एंड वेरिफिकेशन कोड यहाँ पे जो कोड है वही यहाँ पे दीजिए आप। इसके बाद complete payment, payment on phone पे, अपना फ़ोन पे मोबाइल पे अपना जो गूगल पे या जो भी फ़ोन पे यहाँ पे अपना मोबाइल पे ओपन होगा वही आप चेक कर लेना, वहाँ से आप पेमेंट कर सकते हो। अदरवाइज आप क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड भी से भी आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हो। यहाँ पे मास्टर वीज़ा रुपये जो भी आपका एटीएम कार्ड है वही एटीएम कार्ड सेलेक्ट करके आप पेमेंट कर सकते हो। ओके, तो चलिए मैं आप लोगों को फाइनल पेमेंट करके दिखा देता हूँ किस तरह ऑनलाइन अप्लाई किया जाता है। फाइनल मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ, ध्यान से देखिए वीडियो को, कोई भी पॉइंट स्किप मत करना फ्रेंड्स। ओके, इसके बाद अपने मोबाइल पे देख लेना, अपना मोबाइल पे अगर आप U P I I D दे रहे हो तो अपने मोबाइल पे देखना, फ़ोन पे या आप गूगल पे जो आईडी है जिस पेमेंट उसका पेमेंट यानी अपने मोबाइल पे शो करेगा, आप ऑनलाइन पेमेंट कर लेना फ्रेंड्स। ओके, इसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पे पेमेंट रिसीव डिटेल सक्सेसफुल हो चुका है फ्रेंड्स। यहाँ पे आप प्रिंट आउट करके रख सकते हो फॉर फ्यूचर के लिए, आप प्रिंट करके रख देना, यानी अपने कंप्यूटर या डेस्कटॉप में आप सेव करके रख देना। ओके फ्रेंड्स, इस तरह आप बड़ी इजीली आप APSC पे ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए आप ऑनलाइन पेमेंट भी कर सकते हो एंड कंप्यूटर के द्वारा आप ऑनलाइन अप्लाई भी कर सकते हो, बड़ी ईजी प्रोसेस है। इसके रिगार्ड और कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए तो नीचे कमेंट बॉक्स में मैसेज कर देना। वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए, चैनल को आप लोग जरूर सब्सक्राइब कर लेना फ्रेंड्स। थैंक यू, जय हिंद।